काटो इस्टेरिंग, इस्टेरिंग काटो चुड़ो, रेस कम करके, रेस कम करके, रेस कम करके, नहीं कट रहा, इधर काटो, काटो इधर, काटो, काटो, नहीं कट रहा तो खलो दोस्तो फिर से आपका स्वागत है मेरे नूव विडियों तो दोस्तो आज मैं इस टॉपिक में बात करने वाला हूँ टाटा बीये स्पोर की पंप एस्टेरिंग पंप काम नहीं करे यानि कि एस्टेरिंग आपका नहीं कटे तो आपको क्या करना चाहिए मैं दोस्त तो देखते हैं कि ये स्टेरिंग चेंज करने से क्या होता है क्या नहीं मेरे दोस्तो देखते हैं दोस्तो चेंज करके देखते हैं कि क्या क्या करना है क्या नहीं मेरे दोस्तो तो चलिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि पाना इसमें कौन-कौन से लेल में दोस्तो तो ओपर वाला जो 30-32 का मैं अगार थोड़ा सा आपको जूँ करके दिखा दून मेरые दोस्तो तो आप देख सकते हो इधर ची में आपको दिखा दून को कि द स्टाइबहार दिखाई नहीं देरा कट रहा है नहीं कट रहा है तो चलिए पंप चेंज करके देखते हैं मेरे भाई आप देख सकते हों चलिए मेरे दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दू कि मैं पंप का में पाइप और रिटन पाइप दोनों खोल चुका हूं मेरे दोस्तों और मैं साथ में भी बताऊंगा मेरे दोस्तों, मैं आपको बता दूँ कि एक में लगा है दो पाइप खुला है, एक में लगा है । तो वी 27 के 28C227 के पाने और दूसीरे में लगा है 32 के पाने १ देख सकते हो कि मैं अगर थोड़ा सा आपको जुम करके दिखा दूह मेरे दोस्तों देख सकते हैं ये पंप का मेन और रीट़न दोनो के मेरे दोस्तों एक हो क्रों क OC मेरे वीडियो में तो दोस्तो फूरा फुल वीडियो देखो कि तभी आपको समझ में आएगे कि मेरा प्रोब्लम सॉल हुआ कि नहीं हुआ अगर आपके साथ भी अगर ऐसा होता है तो दोस्तो क्या करनी चाहिए ऐसी सिच्वेशन में आपने स्टार्टिंग में देखा होगा मेरे दोस्तो के स्टेरिंग बराबर नहीं कट रहा था एक साइड मतलब मेरा राइट साइड कट रहा था लेफ्ट साइड नहीं कट रहा थ अगर कि शूहरा है अगर ₪ औि आगे चैनल को स्क्राईब कि जूए की लिए-ट रुकीव, अर याप, याप भूआ देख के कुि। ताकि और शेयर कर देना ताकि आपके दोस्तों को भी फायदा हो सके ज्यादा ज्यादा शेयर जरूर करना मेरे दोस्तों कि ताकि आपके दोस्तों को भी फायदा हो सके मेरे दोस्तों तो मेरी नीचे की बोल्ट खुल गई देख सकते हो मेरे दोस्तों तो चलिए उपर का बोल्ट खोलते हैं मेरे दोस्तों तो पंप खुल गई मेरे भाई आप देख सकते हो कि अगर हिला डोला की आप निकाल सकते हो देख सकते हो मतलब एकदम से नहीं निकला है अगर आप वीडियो में देखोगे तो एकदम से मेरे हाथ उसे निकला है तो मैं आपको बता दू मेरे दोस्तों कि एकदम से नहीं निकला है मैंने पहले हलके सी हांताड़ी का चोट मारा हूं तब बाहर निकला है लेकिन उसकी वीडियो मैं recording नहीं कर पाया हूं क्योंकि काम भी करना वीडियो recording भी करना थोड़ा सा नहीं हो पाता है एक साथ के अगर को अंदर से दिखा दूं मेरे दोस्तों देख सकते हो जो गेर की प्लेटे है वह अंदर ही अंदर है मेरे दोस्तों को तो दोस्तों मैं आपको दिखा सकते हो क्यों पंप जहां पर लगती है उसकी जगह और आप देख सकते हो यह जो यह जो पंप है जो अभी मैं आपको दिखाए सर्वीशिंग करके यह खोला वाला पंप है अभी आज़ाई और से कियाओ धाल DDT यह रेक्ट हैं जिसका मैं डालूंगा और यहीं आपको आप लिकहा दूथ से तो इसका पार्ड नंबर थोड़ा थोड़सा तो विक्रिप्चन में मैंने इसका पार्ड नंबर औरいき प्राइज में लिख właści रखा है पहले से तो मैं आपको बता कांचा मिल गा तो समझें कि असानी से बैठ जाए मेरे दोक्तों मैं रहाओ दोस्तों थोड़ी सी वीडियो मतलब अच्छी नहीं आएगी मेरे दोस्तों मुझे मालूम है क्योंकि एक हाथ से लगाना और एक हाथ से वीडियो करना थोड़ी सी मतलब प्रोब्लम बाली बात है तो देख सकते हो मैंने पंप अभी मेरी पंप बराबर नहीं बैठी है पर ध देख सकते हो कि मैरी pump बराबर बैठ गई है और मैंने एनवाट डाला है मेरे दोस्तों आप जब जब भी आप you pump लगाओ say कव होने की प्रोब्लम ना हो नहीं तो क्या करते हैं कि ना टीव टाले लगा देती हैं आप व्याया स्थे website कभी कवी काम करो safety से करो ताकि एक बार काम करने के बाद फीर दुबारा करना ना पड़ने तो तो देख सकते हो मैं उपर का मैंने आपको बताया था खोलने को टाइम मैं नहीं दिखाया था कि रेचेट और अदस की गोटी से टाइट करना लेकिन मैं इस बार आपको दिखा रहा हूँ टाइट करने के टाइम और अगर आप ध्यान से देखोगे तो देख सकते हो इसके part number pump का part number अगर थोड़े ध्यान से देखोगे तो pump का part number आपको दिख जाएंगे मेरो दोस्तो तो देख सकते हो finally guys pump फीट हो गया है और चलते हैं इसके main pipe और return pipe लगाते है मेरो दोस्तो main pipe कहने क से आती है आय पंप में और फिर पंप से होकर एक पाइप जाती है कहां स्टेरिंग बॉक्स में तो देख सकते हो मैं सबसे पहले 30 का जो आपको मैंने बताया कि 32 का जो 32 के पानी से टाइट होने वाला सबसे पहले मैं उसको टाइट कर रहा हूं मेरो दोस्तो थोड़ी सी वीड करो और एक खाथे पंप फिट इस थोड़ी से प्रोब्लम आती है आप लोग समस्झ सकते हो मेरी प्रोब्लम तो दोस्तो मैं बराबर पांप फिट कर पाया कि नहीं कर पाया कमेंट में जरूर बताने मेरे दोस्तो ताकि तो कि मुझे आगे और इससे अच्छे-च्छे कंट एंट करें मेरे दोस्तों और लाइक जरूर करें दोस्तों ताकि आप जितना like करते हो जितना कमेंड करते हो उससे मुझे motivate यानि कि मुझे और अच्छे content पर वीडियो बनाने का मतलब energy मिलती है जो आप कह सकते हो energy जैसे चावल भाल झाणे से energy मिलती है वैसे मुझे इनर्जी मिलती है कि मैं नहीं मैं इस से और अच्छा बेटर करके आपको मैं समझा पाऊं वीडियो में तो दोस्तों देख सकते हो मैं पाने से अप्टाइट कर रहा हूं तो इस पाइप को टाइट करके और उसके बाद गाड़ी को चालू करके और श्टेरिंग बूरे पाइप फिट हो चुकी है और पंप भी फिट हो चुका है तो चलते हैं गाड़ी को चालू करवाते हैं मेरे दोस्तों और गाड़ी को चालू करवाके और उसके बाद चिक करते हैं मेरे दोस्तों कि फिर मेरा श्टेरिंग बराबर मतलब श्टेरिंग काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है मैंने चैंज किया आप का मतलब झाविया गड़ी का प्रोब्लम सौल हुआ की नहीं हुआ तो आप देख सकते हैं मेरे दोस्टों तो चलिए डपबे में अरल डाल लेते हैं पहले अरल डाल कि उसके बाद को इसको चेक करते ही मेरे दोस्टों तो चलिए आपडर ढालते हैं मेरे दोस्तों तो अगर मेरे चैनल पर नया है तो अपली चैनल सेस्क्राइब र कर ले मेरे दोस्तों तो चलिए दोस्तों डालते हैं इसमें दोस्तो भाइ से तीन लीटर अायल बैठती है मिर दोस्तो दोस्तो चलिंब गाड़ को चलू करवाकर चेक करते हैं मेर दोस्तो के तो आप देख सकते हो स्टेरियम इधर आटो हूँ एधर आट सेक्टिर मेरे दोस्तों तो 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 चलिए राम राम जी और जय हिंद में